हेलो दोस्तों, मेरे साथ में हैं जसमीत सिंह साहनी जी, जो कि अपनी Ford Bronco को इंडिया लेकर आए हैं कनाडा से। और सर इतनी सारी कंट्री घूम के आए हैं जितने आपने अभी शायद शहर भी ना घूमे हो। मजाक में कह रहा हूँ, खैर ये सीरियस मत लेना। सर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर।
Thank you sir, thanks a lot.
और छोटा सा वीडियो करेंगे, सर से जानेंगे कि क्या-क्या डिफिकल्टीज आई हैं, कौन-कौन सी कंट्री सर घूम के आए हैं, और ये गाड़ी जो कि इंडिया में आई नहीं पाई, फोर्ड चली गई, इस गाड़ी के बारे में भी थोड़ी सी डिटेल सर से लेंगे। तो सर स्वागत है। और सर कौन-कौन सी कंट्रीज आप घूम के आए हैं कनाडा से इंडिया आने तक?
सर अगर आप यहाँ पे मैप देखेंगे, मैप में मैंने सब कुछ छपवा दिया था वैसे, पर कनाडा से टोरंटो के नज़दीक से मैंने स्टार्ट करा था।
जी।
वहाँ से मैंने शिप कराई थी यूके, तो यूके के बाद फिर हम गए फ्रांस, फ्रांस के बाद Switzerland, Belgium, Germany, check, Austria, Austria के बाद मेरे को जाना था हंगरी, पर मैं हंगरी ना जाके Slovenia, Croatia, Montenegro, Kosovo, Serbia, Bulgaria, Turkey, Iran, Pakistan and फिर नाइनटीन कंट्रीज इंडिया।
तो टोटल 19 कंट्री आप आ, होके आए हैं।
जी सर।
सर टोटल कितने किलोमीटर गाड़ी चली?
टोटल जब मैं टच करा था इंडिया को तो 19,000 किलोमीटर्स बन गए थे मेरे।
19,000 किलोमीटर।
जी
सर एक प्रोसेस होता है गाड़ी अगर आप बाय रोड लेके आते हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री, उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए।
जी। तो सर जैसे हम लोग अगर बाय एयर जाते हैं तो हमारा पासपोर्ट और वीज़ा लगता है, वैसे ही गाड़ी का जो पासपोर्ट कह लो अगर अपनी लैंग्वेज में कहें तो उसका नाम होता है कार्नेट।
जी।
बेसिकली पूरा नाम है कार्ने दी पसाज, वो एक फ्रेंच वर्ड है, वो हमें इशू करवाना पड़ता है। उसके लिए कुछ एप्लीकेशंस भरनी पड़ती हैं, उसके बाद हमें उसके लिए एक फ़ीस देनी पड़ती है, फिर कुछ गाड़ी का डिपॉजिट भी वहाँ पे एज अ सिक्योरिटी रखवाना पड़ता है। आ, जैसे जैसे हम कंट्रीज पार करते हैं, हमारे पासपोर्ट पे भी अगर स्टैंप लगते हैं, हमारे कार्नेट पे भी स्टैंप लगता है, एंट्री का स्टैंप लगता है, एग्जिट का स्टैंप लगता है। फिर वो पेपर हमें वापस दूंगा जब मैं अपना कार्नेट ऑफिस पे, तो जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो मेरे को वापस मिल जाएगी।
वो आपको रिटर्न मिल जाएगा।
जी
ठीक है, तो ये एक सिक्योरिटी अमाउंट था सिर्फ।
जी सर।
और ये कार्नेट सर अलग अलग कंट्री के लिए अलग अलग बनता है? जैसे आपने कनाडा से शुरू किया और इंडिया तक के लिए, तो वो बीच में जितनी भी कंट्री आप होकर आए हो,
तो मैं आपके व्यूअर्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। कार्नेट एक ही पेपर होता है, उसके अंदर पेजेस बन जाते हैं, आपने सिर्फ स्टैम्प्स लगवानी पड़ती हैं, बट कार्नेट कनाडा में बनता ही नहीं है।
हर एक कंट्री का।
<laughs> और जब यूएस से मैंने बात करी इसके लिए, तो यूएस और ईरान के कुछ पॉलिटिकल रीज़न से प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो उन्होंने ईरान के लिए देने से मना कर दिया।
अच्छा,
उसके बाद मैं जब यूके गया तो यूके वालों ने मेरे से सत्तर हज़ार डॉलर इसकी सिक्योरिटी डिपॉजिट मांगी, मैंने कहा भाई ये ट्रिप कैंसिल समझो। <laughs> जर्मनी गया, जर्मनी वाले कहते हैं हम सिर्फ जर्मन कार्स का देते हैं। इंडिया से पूछा तो इंडिया के पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं पाकिस्तान के साथ, तो उन्होंने मेरे को पाकिस्तान के लिए मना कर दिया। पाकिस्तान से पूछा, उन्होंने इंडिया के लिए मना कर दिया, तो मैंने अपना सिर पकड़ लिया। फिर चेक करके एक जगह है पराग, बहुत ही ब्यूटीफुल सिटी है, वहाँ पर मेरे को एक ऑफिस मिला और मेरे को वहाँ से कार्नेट बहुत ही अच्छे प्राइस पे मिल गया।
जी, चेक रिपब्लिक। ओके, अब सर जैसे आपने इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में बात करा, आप पाकिस्तान अब होके आए हो, तो पाकिस्तान में अगर आप कुछ लोगों से मिले हों तो उन कैसा रहा उनके साथ एक्सपीरियंस?
जी हाँ जी, हाँ जी सर।
मतलब
<clears throat> सर एज अ ट्रैवलर अगर आप बात करें ना, तो uh, जब हम ईरान से एंटर कर रहे हैं पाकिस्तान, तो एक एरिया था बलूचिस्तान।
जी,
लोग बहुत प्यारे हैं, बट थोड़े से वहाँ पे मैनेजमेंट इश्यूज हैं और सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा मिलती है हम लोगों को पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से, वो हमारे लिए है, बट थोड़े से ना सिक्योरिटी इश्यूज चल जाते हैं, तो वहाँ पर थोड़ा सा ना आपका वेवलेंथ मैच नहीं कर पाती, आप अपने कंट्रोल में नहीं हो। आप खुद सोचिए, मैं इतने किलोमीटर अपने मज़े से चला के आ रहा हूँ, अब किसी के कहने पे चला रहा हूँ, तो थोड़ा सा आपका ऊपर नीचे हो जाता है।
वो फिर वो पूरा रूट मैप वगैरह देते होंगे कि आपको सर यही रूट है, आपको यहीं जाना है।
नहीं, हर 10 किलोमीटर बाद <clears throat> आपको सिक्योरिटी की गाड़ी आपके साथ चलती है।
ओके।
एक हज़ार किलोमीटर ऑलमोस्ट एवरी 10 से 15 किलोमीटर में सिक्योरिटी की गाड़ी चेंज होती है।
ओके,
वो आपको रुकवाते हैं, आपकी फ़ोटो खींचते हैं, पासपोर्ट की फ़ोटो खींचते हैं, गाड़ी की फ़ोटो खींचते हैं और आगे भेज देते हैं।
मतलब हर पंद्रह बीस मिनट में ये प्रोसेस हो रहा है।
यस, आधे घंटे में सोच लो, किसी किसी जगह में एक घंटे में भी हो रहा है, बट आपको अनलिमिटेड टाइम।
ओके।
शुरू शुरू में बहुत मज़ा आता है <laughs> देखो जी सिक्योरिटी मिल रही है, पर जब ये तीसरा या चौथा दिन चला जाता है ना, तो आप सिर पकड़ लेते हैं। But
शुरू में तो सर वीवीआईपी फील होगा एकदम के सेलिब्रिटी हैं हम।
hundred percent, hundred percent बट आपको मैं सच बताना चाहूँगा, झूठ नहीं कह रहा, जितना प्यार मेरे को इंडिया में मिल रहा है, खास इंडिया में तो मैंने ज़्यादा दिन स्पेंड कर लिए, मैंने पाँच दिन अदर देन द सिक्योरिटी मैंने पाकिस्तान में स्पेंड करे हैं, जिसमें मैं इस्लामाबाद अपने जो गुरु गुरुद्वारे हैं जो हमारे सिख कम्युनिटी के, वो सब गया और मेरे को सब जगह पे V V V I P treatment मिला, बहुत प्यार से सबने बुलाया, बहुत प्यार से रखा सबने, बहुत मजा आया वहाँ पे।
जी। जी। तो सब मतलब बॉर्डर वाली जो कंडीशन है वो अलग है, लेकिन अंदर का माहौल अलग है।
वो हाँ, उस चीज को ना देखें, वो अलग लेवल्स चल रहे हैं, पर्सनली लेवल पे बहुत अच्छा मेरे को मिला।
जी। जी। सोरा सर थोड़ा सा गाड़ी के बारे में और बता दो, क्योंकि इंडिया में तो आई नहीं, कभी आई नहीं पाई।
<laughs>
अब कनाडा में कितने की पड़ती है?
सर ये ये वाला जो वेरिएंट है इसका नाम है आउटर बैंक्स।
ओके।
इससे नीचे वाले मॉडल में मिलते हैं, इससे ऊपर वाले मॉडल भी मिलते हैं।
जी।
टू डोर में भी आती है, फोर डोर में भी आती है।
जी।
अगर सिर्फ इसी पर्टिकुलर मॉडल का बात करें तो कैनेडियन सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स में ये आती है, जो कि इंडिया के तकरीबन पैंतालीस लाख से कम ही बनते हैं।
जी। पैंतालीस लाख। लेकिन इंडिया कभी लेके ही नहीं आया फोर्ड, सिर्फ लास्ट जो गाड़ी होती थी वो एंडेवर रही थी इंडिया में, और अब लोग याद कर रहे हैं।
जी सर।
<laughs> जब थी तो शायद उस टाइम पसंद कर लेते, उतना ख़रीदते तो रहती इंडिया में।
<laughs> जी जी।
और उम्मीद तो है फोर्ड वापस आए, अब आएगा ये गाड़ी आएगी नहीं आएगी ये खैर सब फ्यूचर वाली बात है। तो थैंक यू सर, आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हमारे साथ में और मिलकर अच्छा लगा सर आपके साथ बात करके अच्छा लगा।
थैंक यू थैंक यू. आप ज़रूर फॉलो करें अगर मेरी जर्नी देखना चाहते हैं तो
जी सर का सर का अपना चैनल है, इंस्टाग्राम है, और सर टिकटॉक तो बंद हो गया इंडिया में।
<laughs> तो इसके अंदर मैंने सारी इंफॉर्मेशन दी है।
तो ये सर की प्रोफाइल है, आप यहाँ पे विजिट करें और पूरा जो जर्नी है सर आपने शेयर किया है तो वो आप वीडियोस देख सकते हैं।
हाँ जी सर.
हर एक कंट्री का सर ने उसमें दिया है, तो कंट्री वाइज भी आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे क्या सर का एक्सपीरियंस रहा है। तो थैंक यू यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, और सर थैंक यू हमारे साथ वीडियो में आने के लिए।
Thank you very much, thanks a lot.